Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आज हिमाचल प्रदेश में स्टेनो टाइपिस्ट का एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था। तो उसी प्रश्न पत्र के अंतर्गत आज हम डिस्कस करेंगे HP G K plus current affair, ठीक है। तो ये जो आपके लिए प्रश्न है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। हो सके तो इनके नोट्स भी बनाइएगा ताकि भविष्य में आपको इसी तरह के प्रश्न आएंगे तो अपनी ईजिली कर सकें, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो देखिए, वन लाइनर प्रश्न होंगे, पहले प्रश्न पढ़ूंगा फिर सीधे उत्तर दे दूंगा, ठीक है ना। तो स्टार्ट कर देते हैं वीडियो को। तो पहला प्रश्न पूछा गया है सेवेंटी वन, घड़ासुरु झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये चंबा में स्थित होगा। अगला है गसोता मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो ये हमीरपुर में मनाया जाता है। सेवेंटी थ्री, बिनवा हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो ये ब्यास नदी की सहायक नदी हो जाएगी। अगला देखिए, भावा घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये किन्नौर में स्थित होगी। अगला है इंदर किला पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये कुल्लू में स्थित होगी। अगला है सेवेंटी सिक्स, हिमाचल प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो ये लाहौल स्पीति होगा। तो यहाँ पर जनसंख्या घनत्व दो होगा, ठीक है ना, दो व्यक्ति। अगर सबसे ज़्यादा पूछा जाए तो ये हमीरपुर का हो जाएगा। अगला है हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य आयुक्त कौन थे? तो ये एन सी मेहता थे। विकल्प ए यहाँ सही हो जाएगा। अगला है सेवेंटी एट, हिमाचल प्रदेश विधानसभा में जो कुल सीट्स कितनी हैं? विधान हिमाचल प्रदेश में विधानसभा की कुल सीट्स पूछी गई है। इजी प्रश्न था, सिक्सटी एट है। अगर पूछा जाए लोकसभा में कितनी है हिमाचल के अंतर्गत तो चार होंगी, राज्यसभा में तीन होंगी। अगला प्रश्न है सेवेंटी नाइन, किस विदेशी यात्री ने प्राचीन काल के कुल्लू राजशाही की प्रसिद्धि के बारे में विस्तार से लिखा है? तो यहाँ पर मेरे हिसाब से सही विकल्प होना चाहिए विकल्प ए, ह्यून सांग ने लिखा है, क्योंकि कहीं पर अगर हम पढ़ते हैं HP GK का तो वहाँ पर सिर्फ ह्यून सांग का ही जिक्र मिलता है, फाहियान का नहीं मिलता है। बाकी ऑफिशियल आंसर की में भी देखेंगे इसका क्या उत्तर दिया गया है। आगे, आगे है एटी, नूरपुर का प्राचीन नाम क्या था? तो जो नूरपुर का प्राचीन नाम था ये धमेरी था। विकल्प भी यहाँ पर सही होगा। अगर ये पूछा जाए धमेरी नाम, इससे धमेरी नाम से नूरपुर नाम किसके द्वारा किया गया है, तो ये किया गया था राजा जगत सिंह के द्वारा, ठीक है। इसका भी आपने विशेष ध्यान रखना है। अगला है एटी वन, सुकेत राजसी राज्य के संस्थापक कौन थे? राजा बीर सिंह थे। विकल्प बी यहाँ सही हो जाएगा। अगला है एटी टू, वर्तमान मंडी जिले की स्थापना कब हुई थी? तो ये पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। विकल्प बी यहाँ सही हो जाएगा। आगे है एटी थ्री, बैरासुल पन बिजली परियोजना हिमाचल प्रदेश की किस नदी पे बनी है? तो ये रावी नदी पे बनी है। अगर पूछा जाए कौन से जिले में बनी है तो ये चंबा हो जाएगा।
आगे देखिएगा 84 प्रसिद्ध त्रिलोकनाथ मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो ये लाहौल स्पीति में स्थित होगा। अगला है 85 हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये 1970 में की गई थी। अगर ये पूछा जाए शिमला में किस स्थान पर ये अपना विश्वविद्यालय है तो ये समर हिल में स्थित है। आगे देखिएगा 86 कालका शिमला रेलवे लाइन पर बनी सबसे लंबी सुरंग कौन सी है? तो ये बरोग हो जाएगी। अगर ये पूछा जाए कि जो कालका शिमला रेलवे लाइन है इसमें सुरंगों की संख्या कितनी थी? पहले इसमें 103 सुरंगें बनी थी, परंतु वर्तमान में 102 ही है, ठीक है, एक सुरंग क्षतिग्रस्त हो गई है। अगला देखिए 87 कुफरी ज्योति किसकी एक किस्म है? तो कुफरी ज्योति ये आलू की एक किस्म मानी जाती है। अगला प्रश्न है 88 किन्नर देश पुस्तक किसने लिखी है? अगर जो भी हिंदी साहित्य का विद्यार्थी हो वो इससे भलीभांति परिचित होगा कि जो राहुल सांकृत्यायन है इनके द्वारा किन्नर देश नामक पुस्तक लिखी गई है। अब अगला प्रश्न देख लेते हैं 89 तो इसमें क्या पूछा गया है? भूरी सिंह संग्रहालय हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो ये चंबा में स्थित होगा। अगला प्रश्न है 90 शुंतो हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? तो शुंतो हो जाएगा लाहौल स्पीति का लोक नृत्य, ठीक है। यहाँ पर अब हमारा HP GK कंप्लीट हो जाता है। अब आगे हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर के क्वेश्चन। तो ये देखिएगा यहाँ पर पूछा गया है 101 जेजोरा गर्त जो हाल ही में समाचारों में दिखाई दिया था किस आकाशीय पिंड में पाए जाने वाला एक अवनमन है? तो ये मंगल में पाया गया था, सी सही विकल्प। अगला है सुनील छेत्री जो हाल ही में चर्चा में थे किस खेल से संबंधित हैं? तो जो सुनील छेत्री से सभी परिचित होंगे मेरे ख्याल से, जो जो फुटबॉल के मैच देखते हैं तो ये फुटबॉल से संबंधित होंगे, ठीक है, बी सही विकल्प यहाँ हो जाएगा। अगला है 103 मैट फ्रेडरिकसेन, क्या है मैट फ्रेडरिकसेन जिन्होंने हाल ही में भारत की यात्रा की किस देश के प्रधानमंत्री थे ये? तो ये डेनमार्क के प्रधानमंत्री है। अगला है 104 बी एम माधवन नायर जिनका हाल ही में निधन हुआ था, उनका पेशा बताना है, ये किस पेशे से संबंधित रहे हैं? तो ये नौकरीशाही से संबंधित रहे हैं, सी सही विकल्प यहाँ हो जाएगा। अगला है 105 2021-22 के बजट में घोषित मित्र योजना किस क्षेत्र से संबंधित होगी? तो मित्र योजना होगी कपड़े से संबंधित, विकल्प बी यहाँ सही हो जाएगा। अगला देखिए 106 पोंटे दी फेरो जो हाल ही में धाराशाही हो गया किस देश में स्थित था? तो जो पोंटे दी फेरो ये इटली में स्थित है, ठीक है, अब ये धाराशाही हो गया है।
आगे है 107, ऑस्ट्रेलिया में शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो ये बनी है स्मृति मंधाना, विकल्प ए सही हो जाएगा। आगे देखिए 108, स्वच्छ भारत अभियान का हाल ही में किस राज्य में उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया है यूपी में। अगला प्रश्न है 109, भारत में हाल ही में किस तकनीकी कंपनी ने क्रिएटर शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो ये फेसबुक के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, न्यूयॉर्क में हाल ही में इंफॉर्मेशन एवं प्रजातंत्र के लिए आयोजित सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो ये अनुराग ठाकुर ने किया था। जो अनुराग ठाकुर है ये हमारे हिमाचल से ही एक मंत्री हैं, ठीक है, इसका भी ध्यान रखना है आपने। तो ठीक है, यहाँ पर अब हमारा जो HP GK और Current affairs का सेक्शन कंप्लीट हो जाता है। जल्द ही हम आपके समक्ष इसके बाकी के सेक्शन भी लेकर आएंगे। तब तक आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। हो सके तो जितना ज़्यादा नोट्स हो सके इनके भी बनाइएगा, ठीक है, क्योंकि नोट्स से आपको एग्ज़ाम से पहले रिवीजन करने के लिए लाभ मिलता है। तो ठीक है, thank you, आप अंत तक बने रहे।